महिलाओं को अबला से सबला बनाने के संकल्प का नाम है प्रज्ञा पारिजात और डॉक्टर मीनाक्षी कालरा। पेशे से वकील, मजलूम को तलाक दिलाने की दलील और मजबूत अपील, बस यही भारत की इन दो बेटियों की पहचान है। तलाक के वक्त महिलाओं को कानूनी हक बताती हैं, अधिकार की लड़ाई के लिए किसी भी हद तक जाती हैं। काला कोट पहनकर तलाकशुदा महिलाओं के उजले भविष्य का ख्वाब देखने वाली इन दो शक्तियों की जिद जरूरतमंद को मजबूरी की जकड़बंदी से निकालने की है। इंसाफ के तराजू पर तलाक लेने वाली महिलाओं के अधिकार का संकल्प लिए प्रज्ञा और मीनाक्षी की जिद घूंघट के पीछे छिपी आंखों के आंसू पोंछने और हक की आवाज बुलंद करने की है। हम महिलाएं में आज कहानी उन वकीलों की जिनके लिए काला कोट उस संकल्प का नाम है जिसके सामने महिलाओं का हक ही एकमात्र विकल्प है। हम महिलाएं के आज के एपिसोड में आप सभी का बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं रचना बंसल। शादी को लेकर आपने सुना होगा ना कि सात जन्मों का बंधन, लेकिन आजकल और पिछले कुछ दस बीस सालों में ये ट्रेंड बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा है कि पति पत्नी में अगर नहीं बनती तो वो डिवोर्स की तरफ आगे कदम बढ़ाते हैं। लेकिन कई कदम पीछे इसलिए रह जाते हैं कि डिवोर्स का डिसीजन तो ले लिया, लेकिन फिर वो जो सालों कानूनी चक्करों में उन पचड़ों में फंसना है, शायद ये फैसला ठीक नहीं होगा। ऐसे कौन कौन से कानूनी मसले हैं जिसमें आप फंस सकते हैं या कैसे उनसे बच सकते हैं? डिवोर्स को लेकर बहुत से सवाल हमारे जहन में रहते हैं और उन्हीं सभी सवालों का जवाब आज हम अपने खास गेस्ट के जरिए दर्शकों तक पहुंचाएंगे। खासतौर से आधी आबादी आपके हक की आवाज़ आप तक पहुंचाएंगे। मेरे साथ में प्रज्ञा पारिजात सिंह है, मेरे साथ में डॉक्टर मीनाक्षी कालरा हैं, जो कि डिटेल में बताएंगी कि हमारे अधिकार क्या हैं। मीनाक्षी, मैं आपसे शुरुआत अगर करूं, एक महिला, हालांकि पर्सनल अपनी थिंकिंग अलग बात है कि पर्सनली मुझे लगे कि मुझे किसी शख्स के साथ नहीं रहना, लेकिन वो कौन सी लाइन होती है जो क्रॉस हो जाए और फिर एक महिला को ये फैसला करना चाहिए कि हाँ मुझे डिवोर्स चाहिए?
कानून के दायरे में अगर हम बात करें तो क्रुएल्टी का एक ग्राउंड है जो सबसे इम्पॉर्टेंट ग्राउंड है, जिसके थ्रू आप डिवोर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा वुमेन के लिए तीन चार और ग्राउंड्स दिए गए हैं। सेक्शन थर्टीन है हिंदू मैरिज एक्ट का, जो गवर्न करता है कि डिवोर्स किन ग्राउंड्स पे दे सकते हैं।
हम्म
तो वो जो ग्राउंड्स हैं, जैसे क्रुएल्टी हो गया, अगर किसी की ऑलरेडी शादी हो रखी है और फिर वो दूसरी शादी कर लेते हैं, उसके लिए डिक्लेरेशन के लिए एक प्रोविज़न है।
हम्म
फिर किसी ने कन्वर्ट कन्वर्जन कर लिया है, अगर अपना रिलीजन कन्वर्ट कर लेते हैं तो उसके ग्राउंड्स हैं।
हम्म
और बहुत सारे ग्राउंड्स हैं जो Hindu marriage act section thirteen के अंडर गवर्न करता है, जो एक महिला को दिए गए हैं कि अगर उसको लगता है कि हाँ मुझे इस शादी में आगे नहीं रहना है, तो वो सेक्शन थर्टीन में पिटिशन कोर्ट में डाल सकती है कि मुझे डिवोर्स दिया जाए।
हम्म हम्म बहुत से रीजन आपने गिना दिए। प्रज्ञा, चूंकि सोशल मीडिया का ज़माना है और हम देख रहे हैं कैसे पूरी रफ्तार में लोग वहां आगे बढ़े जा रहे हैं, क्या चीटिंग एक ग्राउंड हो सकता है डिवोर्स का?
बिल्कुल, चीटिंग एक ग्राउंड है डिवोर्स का, पर चीटिंग एज सच स्पेसिफिकली जैसे कि uh, मेरी को कलीग ने बताया कि सेक्शन तेरह में कुछ प्रोविजंस दिए हुए हैं, तो चीटिंग को हम क्रुएलिटी के एस्पेक्ट में या दायरे में ला सकते हैं।
हम्म हम्म
तो अगर आपके पास ऐसे एविडेंसेस हैं, प्रूफ हैं जो ये बताते हैं कि आपका पति, आपकी पत्नी किसी के साथ इन्वॉल्व है अदर देन शादी, तो ऐसे में उस पार्टनर के पास ये प्रावधान है कि ये cheating in on the grounds of mental cruelty, physical, financial जो भी हैं, इस क्रुएलिटी के ग्राउंड पे वो सेक्शन तेरह में अपनी याचिका दायर कर सकती हैं।
हम्म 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 और सबूत एज इन क्या?
Uh, ऐसे में यदि आपके पास कोई व्हाट्सएप चैट्स हो, मान लीजिए आपके पास कोई ऐसी रिकॉर्डिंग हो, आपने कुछ इस तरीके के सेक्सुअल कन्वर्सेशंस अपने हस्बैंड या उस महिला के साथ या उसके पैरामोर के साथ पड़े हुए हैं, या आपने कुछ ऐसी कॉम्प्रोमाइज्ड अवस्था में उन दोनों को पाया है जिसकी आपके पास वीडियो रिकॉर्डिंग्स है या इस तरीके की चीज़ें हैं, तो इनको आप ये एक पुख्ता सबूत है जो ये बताते हैं कि कहीं ना कहीं इनके साथ चीटिंग हुई है, और इन सबको आप एनेक्स करके अपनी पिटिशन में, डाइवोर्स के पिटिशन में कोर्ट में दाखिल कर सकते हैं, और कोर्ट इन सारे पहलुओं पे, इन सारे एविडेंसेस को मद्देनजर रखते हुए अपना फैसला सुनाएगा।
हम्म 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 अच्छा, अगर इस तरह की केसों की आप स्टडी करें, पहले केसेस आते थे डोमेस्टिक वायलेंस के, या पहले केस आते थे सामने कि भाई उस तरीके से वैल्यू नहीं मिल रही है, डी वैल्यू किया जा रहा है, या फिर हम तो बहुत प्रताड़ना का शिकार हैं। अभी बढ़ते वक्त के साथ में चीटिंग एक बहुत बड़ा रीजन है, और साथ ही साथ बस इंसान अपने आप में मस्त रहना चाहता है, वो जिम्मेदारियां नहीं उठाना चाहता, वो बेबी नहीं चाहता, वो ये समझता नहीं है कि अब वो सिंगल नहीं है, अब उसकी एक वाइफ है जिसकी जिम्मेदारियां उठानी है, आगे फैमिली बढ़ाना है, ये बहुत से ऐसे रीज़न है। लेकिन अगर एक महिला हिम्मत करके, मीनाक्षी, ये फैसला करती भी है कि हाँ डिवोर्स चाहिए, एक वीडियो मैंने अभी देखा था इंस्टा पर, वो कहती है पहले एक टॉर्चरस लाइफ मैंने जी, लेकिन उसके बाद जब मैंने डिवोर्स का फैसला किया, एक अगला टॉर्चर मेरे लिए तैयार था। कोर्ट में बार बार वही सवाल पूछे जाना, फिर समाज के तानों से दुखी हो जाना, और वो जो लंबी प्रोसीडिंग होती है, दुखी हो जाएगा कोई भी, क्या करें?
तो आजकल जैसे ये आपकी बात बहुत सही है कि पूरा जो लीगल प्रोसेस होता है उस प्रोसेस में बड़ा डिफ़िकल्ट होता है एक महिला के लिए उस प्रोसेस को अंडरगो करना। It's very difficult क्योंकि कभी कभी फैमिली भी सपोर्ट नहीं करती है, कभी कभी सोसाइटी में इतना प्रेशर आ जाता है, आपके फ्रेंड्स, आपके इन लॉज की फैमिली सब आप पे इतना प्रेशर डालते हैं कि आप डिवोर्स ना फाइल करो या उस बैटल को ना प्रोसेस करो, और महिला के लिए मुश्किल हो जाता है।
हम्म हम्म
बट आज के टाइम में मैं कहूँगी कि चीज़ें बहुत बदल गई हैं, कानून में बहुत बदलाव आ गए हैं, कोर्ट्स में बहुत सारी प्रोविजंस हैं, फैसिलिटीज़ हैं जिससे ये ट्रॉमा को थोड़ा रिड्यूस कर सकते हैं।
हाँ।
आजकल मीडिएशन है, जिसमें आप केस फाइल करने से पहले ही प्री लिटिगेशन मीडिएशन है एक चीज़, जिसमें आप जब सोच रहे हैं कि आपको कोई केस डालना है और आपको लगता है कि आप उसको पहले समझौते के थ्रू ख़त्म करना चाहते हैं, समझौता as in mutual consent.
हम्म जैसे समझौता म्यूचुअल। अच्छा।
So mediation एक प्रावधान है जिसके अंदर आप समाधान है हाई कोर्ट में, दिल्ली हाई कोर्ट में, उसके अंदर आप एक एप्लीकेशन लगाते हैं।
हम्म
उस एप्लीकेशन में आप केस डालने से पहले अपने हस्बैंड को एक एप्लीकेशन देते हैं कि हम दोनों का अच्छा नहीं चल रहा है और मैं चाहती हूँ कि हम आपस में आके एक कंसेंसस पे आ जाए कि हमें आगे कैसे बढ़ना है, या हम सेपरेट हो जाए या हम साथ में रहने लग जाए या हम जुडिशियल सेपरेशन से ख़त्म करें इसको।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
तो इसीलिए आजकल मैं तो यही अपने क्लाइंट्स को भी बोलती हूँ कि मीडिएशन करना बहुत ज़रूरी है।
म्यूचुअली अगर आप जाते हैं इस तरफ तो कितना टाइम लगेगा?
सो मीडिएशन के सेशंस होते हैं, तो अगर मीडिएटर को लगता है कि एक दो सेशंस में आपका मीडिएशन हो जाता है तो मीडिएशन एग्रीमेंट बन के दोनों म्यूचुअली डिवोर्स के लिए पिटिशन फाइल कर देते हैं।
हम्म हम्म
नहीं तो तीन चार सेशंस भी होते हैं। कभी कभी ऐसा भी होता है कि लोग कोर्ट में जाते हैं, केस फाइल करते हैं, फर्स्ट डेट पे जज उनको प्रिंसिपल काउंसलर के पास भेजता है, काउंसलिंग में भेजता है, क्योंकि कोर्ट्स में भी काउंसलर्स होते हैं जो मैरिज काउंसलर्स जिस जिनके आगे वो उनको समझाते हैं कि लड़ाई से कुछ नहीं रखा, सेटल करना is always better.
हम्म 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 हम्म
तो प्रिंसिपल काउंसलर के यहाँ भी प्रोसीडिंग्स होती हैं, लगभग छः महीने में भी सेटल हो जाता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि लोग केस करते हैं, चार पाँच साल उसको लड़ते हैं और फिर डिसाइड करते हैं कि हमें म्यूचुअली डिसाइड करके डिवोर्स करना है।
हाँ। अगला सवाल मैं ये करने वाली थी प्रज्ञा, अगर आप म्यूचुअल कंसेंट में जाते हैं तो ये सुना है मैंने भी कि छः महीने आपके कम से कम लग जाते हैं, हो सकता है थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाए, लेकिन अगर कोई एक पक्ष तैयार नहीं है तो कितनी लंबी चल जाती है, खिंच जाती है ये चीज़ें?
जी, मैं लोगों की सहूलियत के लिए सबसे पहले बताना चाहूँगी कि डिवोर्स दो तरीके से लिया जा सकता है। पहला होता है कंसेंटेड, यानी कि दोनों पार्टीज आपसी सहमति से अलग हो रही हैं।
हम्म
दूसरा होता है कंटेस्टेड, जहाँ पे एक पार्टी ने दूसरी पार्टी के ऊपर एलिगेशन लगाया। तो यदि अगर हम म्यूचुअल की बात करें कि दो पार्टीज आपस में म्यूचुअल करना चाहती हैं या एक पार्टी की एटलीस्ट सहमति है कि वो चाह रही है कि वो कोर्ट कचहरी के चक्कर ना लगाए और एक प्रॉपर सिविलाइज तरीके से इसको ख़त्म करे, तो ऐसे में ज़्यादा बेहतर तरीका है, जैसा कि मैम ने बताया कि प्री लिटिगेशन आप कर सकते हैं मीडिएशन, यानी कि लिटिगेशन शुरुआत करने से पहले ही आप एक बार एक समझौते पे सेम पैलेट पे आएँ और कोशिश करें कि वहाँ पर मैटर आपका सुलझ जाए, आपस में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बन जाए।
हाँ। हम्म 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 हम्म
हालांकि मीडिएशन एक टोटली वॉलेंट्री प्रक्रिया है जहां आप दूसरी पार्टी को बाध्य नहीं कर सकते हैं कि उसको आना ही आना है।
हम्म
अगर हम डाइवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट की बात करें, इसमें दो मोशन होते हैं और जुम्मा जुम्मा पूरी प्रक्रिया में छः महीने आजकल आसान हो गया है। जो बीच का कूलिंग पीरियड होता था फर्स्ट मोशन और सेकंड मोशन के बीच में, उसको अब हटा दिया गया है। पर बहुत जल्दी भी अगर आप बात करें तो साढ़े तीन से चार महीने के अंदर अंदर दो पार्टीज यदि आपस में चाहें तो सुलह करके वो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से म्यूचुअल कंसेंटेड डाइवोर्स ले सकती हैं।
हम्म अच्छा, नए आपराधिक कानून चूंकि लागू हुए हैं, क्या डिवोर्स में भी कुछ चेंजेस हैं?
डिवोर्स में जो भारतीय न्याय संहिता आई है उसमें कुछ भी एज सच बदलाव नहीं है।
हम्म
वो एज सच पर्सनल लॉज जो हैं वो उससे कवर होते हैं, तो न्याय संहिता में इस तरीके का कोई भी बदलाव नहीं लाया गया है।
अच्छा, डिवोर्स लेना आसान कब है और मुश्किल कब है? मुश्किल एज इन एक पक्ष तैयार नहीं है, या फिर बच्चे हैं तो वो किसके पास जाएंगे, या ऐसे और भी इश्यूज हो सकते हैं?
देखिए, मेरा पर्सनल इसमें आ, मानना ये है कि आसान कुछ भी नहीं है, डाइवोर्स ही आसान नहीं है। सबसे पहली चीज़ इतना मुश्किल आ, शादी हर कोई इसलिए नहीं करता है कि कोई डाइवोर्स देखना पड़े, प्लस सामाजिक टैबू बहुत है।
हम्म हम्म
तो क्या म्यूचुअल आसान है या वो आसान है, ये दोनों ही पाथ बहुत ही टफ है, इमोशनली ट्रॉमेटिक है, एंड ऑफ कोर्स अगर लीगल जर्नी पे आप जाने लगते हैं तो वो भी टाइम लगता है।
अच्छा, ये जो शो हमारा है आधी आबादी के लिए मीनाक्षी, और अब ये जो सेलिब्रिटीज़ होते हैं इनकी डिवोर्स तो खबरें बन जाती हैं, चर्चा बन जाती है, किसको क्या मिला, किसने क्या छोड़ा। लेकिन मैं मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास की मैं बात खास तौर से करना चाहूँगी। डिवोर्स अगर चाह रहे हैं, पहले तो ये टाइम कितना लग जाएगा, ये बड़ी उलझन है। फिर लोगों को ये भी लगता है कि भाई कोर्ट के चक्कर, टाइम तो लगेगा ही लगेगा, पता नहीं पैसा कितना लग जाएगा। इसको लेकर कोई जानकारी आप देंगी?
आ, अगर आप कानून के हिसाब से बात करें तो कोर्ट एलुमनी का एक प्रोविज़न है जिसमें एलुमनी दी जाती है पत्नी को और उसके बच्चे को भी, अगर आप डिवोर्स करते हैं।
हम्म
बाकी अगर आप लिटिगेशन एक्सपेंसेस की बात करें, आज के टाइम में कोर्ट्स भी बहुत इसको प्रोमिनेंस दे रहे हैं।
हम्म
दिल्ली लीगल सर्विसेज अथॉरिटी है जिसमें फ्री कानूनी सहायता दी जाती है किसी भी महिला को।
अच्छा, हम डिवोर्स की बात कर रहे हैं तो एक बड़ा परिवार है, सेलिब्रिटी परिवार है, और उनकी चर्चा इन दिनों डिवोर्स को लेकर बहुत ज़्यादा है। मैं नाम नहीं लूँगी। कल ही मैं पढ़ रही थी, ये मालूम हुआ कि दोनों आपस में ग्रे डिवोर्स लेने का सोच रहे हैं। ये ग्रे डिवोर्स मैंने पहली बार सुना। उसमें ये भी लिखा था कि पहले पश्चिमी देशों में ज़्यादा था, अब इधर भी इसका चलन बढ़ रहा है। ये ग्रे डिवोर्स क्या है?
ग्रे डिवोर्स वो डिवोर्सेस हैं जहां देखिए कोई क्वांटम ये करना कि पाँच साल की शादी या सात साल की या दस साल की नहीं, लेकिन ऑन एन एवरेज माना जाता है कि यदि एक दशक किसी ने साथ में बिता दिया है तो एक दशक के बाद साथ में रहने से, और यदि आपकी पूरी फुल स्ट्रॉन्ग फैमिली है, यदि लेटर स्टेजेस पे बीस साल, पच्चीस साल, पैंतीस साल की ड्यूरेशन में मैट्रिमोनियल, उसके बाद यदि आप डाइवोर्स कर रहे हैं, ग्रे डिवोर्स को अगर हम सिंप्लीफाई करें, जब आपके बाल जो है सफेद होने लगते हैं, यदि उस स्टेज पे आप डिवोर्स ले रहे हैं, that is called as grey divorce.
हम्म हम्म
It is extremely painful, but यदि एट the same time मेरा मानना ये है कि दो ऐसे लोग जो एक मुर्दे मुर्दा की तरह एक ही घर में रह रहे हैं, सेम छत के नीचे, डिस्पाइट the fact कि उन्होंने बहुत समय बिता दिया है, लेकिन उनके बीच में वो नहीं बन रही है या आपसी परस्पर उनका अंडरस्टैंडिंग नहीं है। तो ऐसे में यदि लाइफ के लेटेस्ट स्टेज पे और काफ़ी साल शादी में यदि रहने के बाद आप डाइवोर्स को ऑप्ट करते हो तो उसे ग्रे डिवोर्स कहा जाता है।
अच्छा, ये अलग अलग तरह की चीज़ें हमारे सामने हैं। हमारे साथ में कुछ मुझे लगता है ये बढ़ती उम्र की बच्चियां हैं, इनके जहन में भी बहुत से सवाल हैं। सवाल पूछिए।
नमस्कार, मेरा नाम खुशी है और मेरा सवाल ये है कि जब डिवोर्स केस चल रहा होता है तो उस दौरान कभी-कभार होता है कि कोई एक जो इंसान है वो व्यक्ति अपना आगे समय बिताने के लिए किसी और के साथ डेटिंग ऐप्स डाउनलोड करता है, तो ये लीगल माना जाएगा या इलीगल?
देखिए, ये बहुत आपने रेलेवेंट सवाल पूछा है, आजकल के समय में बड़ा प्रचलन है।
कई बार तो मूव ऑन कर जाते हैं लिव इन रिलेशनशिप में भी।
बेशक बेशक। देखिए, दो लोग आपस में साथ में रह रहे हैं, डिवोर्स की प्रोसीडिंग्स एक इंसान की ऑलरेडी चल रही है, तो अगर आप स्मार्ट हैं, आप छुप के ये चीज़ कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं तो ऑफ कोर्स ये एक और ग्राउंड है। अगर आपके पार्टनर को ये बात पता चलती है तो वो इन चीज़ों के एविडेंसेस कोर्ट में दे सकता है और आपका एक नॉर्मल चलता हुआ केस कंटेस्टेड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सुरक्षा और सावधानी ही बचाव है, नंबर वन।
अच्छा, इसमें एक सवाल और मैं पूछना चाहूंगी।
जी
सपोज दो लोग डिवोर्स लेने का ठान चुके हैं, अलग अलग रह रहे हैं, कोर्ट में ये सब प्रोसेस चल रहा है, फिर एक पार्टनर को पता चलता है कि दूसरा पार्टनर किसी और के साथ इन्वॉल्व है या एक से ज्यादा के साथ इन्वॉल्व है, लेकिन उसका कोई सबूत नहीं है, फिर क्या करें?
जी जी बहुत प्रैक्टिकल सवाल आपने पूछा है, इस चीज़ का कोई जवाब नहीं है, क्योंकि यदि आपके पास सबूत नहीं है तो आपका सिर्फ एक ओरल सबमिशन माना जाएगा।
हम्म
हालांकि अगर आपके पास किसी डेटिंग ऐप पे आपने देखा कि आपका पार्टनर जो एग्जिस्टिंग आपका जो स्पाउस है उसका प्रोफाइल बना हुआ है या कुछ इस तरीके की आपके पास अगर कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाती है, या फॉर एग्जाम्पल किसी और मैट्रिमोनियल साइट में, देखिए भारत में बाइगमी का प्रावधान है, न्याय संहिता जो है हमारी वो बाइगमी बताती है।
हम्म हाँ।
बाइगमी का तात्पर्य ये है एटलीस्ट हिंदू मैरिज में कि जब तक आपका पार्टनर जिंदा है, आपकी वाइफ जिंदा है या हस्बैंड जिंदा है, तब तक उसके उस मैरिज के सबसिस्ट करते हुए आप दूसरी शादी नहीं कर सकते, ये कानूनी अपराध है।
हम्म
हालांकि मुस्लिम पर्सनल लॉ यहाँ पे डिफर करता है, यदि पहली वाइफ की कंसेंट है तो सेकंड वाइफ की, थर्ड, तो ऐसे चार धर्म पत्नियां हो सकती हैं। तो यदि हम हिंदू लॉ की स्पेसिफिकली बात करें, बाइगमी ऑफेंस है, तो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है।
हम्म
एज अ लॉयर मैं ये कभी भी नहीं आपको प्रमोट करूंगी कि यदि आपकी डाइवोर्स प्रोसीडिंग्स कोर्ट में ऑलरेडी चल रही हैं तो आप एक नए रिश्ते में जाएं, और अगर आप जा रहे हैं तो आप अपने उस तीसरे पार्टनर को बिल्कुल क्लैरिटी के साथ, ट्रांसपेरेंसी के साथ सब कुछ बताएं ताकि उनको ये बात पता हो।
हम्म
पता चला एक डिवोर्स से आप निकले और दूसरे कंटेक्स्ट में आपको फॉल्स प्रॉमिस टू मैरी पे आपके ऊपर रेप का चार्जेस लग गए।
अच्छा, इसमें भी एक चीज़ है जो इस कॉन्सेप्ट में ही थोड़ा सा अलग है। एक तो ये हुआ कि डेटिंग ऐप पर आप गए, आपने एक पार्टनर ढूंढा, या फिर आप लिव इन रिलेशनशिप में मूव कर गए, क्योंकि आप अपने पति या पत्नी से अलग रह रहे थे। अच्छा, एक तीसरा ऑप्शन भी आता है, वो आता है आपकी फैमिली की साइड से कि आपका डिवोर्स केस चल रहा है ऑलरेडी कोर्ट में, ये सब जानते हैं, और फिर फैमिली की तरफ से कोई प्रपोजल आया, वहां आप इन्वॉल्व हो सकते हैं क्या?
सी, प्रपोजल आना और बातचीत करना या मिलना, उसमें कोई बंद बंदित नहीं है। आप किसी से भी मिल सकते हैं, आप सोशलाइज भी कर सकते हैं, because as a human obviously important है कि आप किसी से मिलें, किसी से बात करें।
hmm हम्म
बट हाँ, जब तक आपका पहला डिवोर्स नहीं होता है आप दूसरी शादी नहीं कर सकते।
शादी नहीं कर सकते, लिव इन में जा सकते हैं या नहीं?
आप फिक्स सगाई, लिव इन में भी जाना, जैसे प्रज्ञा जी ने अभी बोला भी कि अगर आपके कंटेस्टेड हस्बैंड जो आपके साथ डिवोर्स में हैं उनको अगर कोई भी इंफॉर्मेशन मिल जाती है तो आपके केस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है।
हाँ। हम्म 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 मुश्किलें बढ़ सकती हैं।
तो इसीलिए किसी को भी कमिटमेंट देना, ऑलरेडी एक कमिटेड रिलेशनशिप में होना, तो वो बहुत ज़रूरी है कि कोई सगाई ना हो, शादी ना हो, या आप लिव इन में ना रहें, क्योंकि लिव इन में भी रहेंगे तो इवेंचुअली, अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी जजमेंट में बोला हुआ है कि live in relationships are legal, तो वैलिड रिलेशनशिप माना जाएगा।
हाँ, ट्रांसपेरेंसी के साथ जरूरी है। हम्म हाँ।
एंड ऑब्वियसली वो बाइगैमी का सेक्शन भी अट्रैक्ट होता है, और आगे जाके ये भी प्रॉब्लम हो सकती है कि जो आपके फ्यूचर पार्टनर है उस चीज़ को भी वो आगे आपके साथ प्रॉब्लम कर सकते हैं कि आपने ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में रहते हुए एक नए रिलेशनशिप में एंटर करा।
हम्म हाँ। हम्म ये वैलिड आंसर है और मुझे लगता है महिलाओं ने खास तौर से सुना होगा। कुछ और सवाल?
नमस्कार, मेरा नाम कंचन बर्मन है। मेरा सवाल ये है कि जो हमारे लॉज है वो थोड़े वुमेन सेंट्रिक है। जो बच्चे की जो कस्टडी है वो मैक्सिमम या मोस्टली वुमेन को ही जाती है, तो इस पे आपकी क्या राय है?
तो इसमें मैं बोलना चाहूँगी कि ऐसा नहीं है, ऐसा यूजली बोला जाता है कि हमारे जो लॉज है वो वुमेन सेंट्रिक हैं, बट अब जो नए लॉज आ गए हैं अगर उसमें आप देखें तो काफ़ी सेक्शंस को जेंडर न्यूट्रल कर दिया गया है।
हम्म
तो अब सेक्शंस को वुमेन सेंट्रिक से जेंडर न्यूट्रल करने का प्रोविजन ऑलरेडी गवर्नमेंट ने इस्टेब्लिश कर ही दिया है। बाकी कस्टडी की बात अगर हम करें, एक चाइल्ड कस्टडी में बोला जाता है कि जब सात साल से कम उम्र का कोई बच्चा होता है तो नेचुरली एक मदर को ही कस्टडी दी जाती है, because obviously एक मदर के पास वो बच्चे का कस्टडी होना बहुत ज़रूरी है।
hmm
बट अगर कोई हस्बैंड ये प्रूव कर दे कि मैं अपने बच्चे का ध्यान ज़्यादा बेटर वे में रख सकता हूँ, मैं फाइनेंशियली ज़्यादा सिक्योर हूँ, मैं इमोशनली ज़्यादा अटैच्ड हूँ बच्चे से।
हम्म अच्छा, हालांकि आज आजकल जो वुमेन्स है वो वर्किंग है, लेकिन <clears throat> अगर हस्बैंड वाइफ डिवोर्स लेते हैं और बच्चे या तो सात साल की कम की एज के हैं या फिर वैसे भी माँ से बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होता है, और हम मोस्टली केसेस में देखते हैं, वो आप सेलिब्रिटीज़ को देख लीजिए, आम लोगों को देख लीजिए कि माँ के पास बच्चे जाते हैं। अब जो वुमन वर्किंग नहीं है वो कैसे भरण पोषण करेगी अपना या बच्चे का? डिवोर्स में इसको लेकर क्या है?
सो, हमारे जो लॉज हैं उसमें ऑलरेडी एक सेक्शन एक सौ पच्चीस है सी आर पी सी का, एक सेक्शन चौबीस है हिंदू मैरिज एक्ट का। सो, ये दोनों सेक्शंस हैं जिसमें आप कोई भी महिला अगर वो एक डोमेस्टिक हाउस होल्ड में रहती है और उसको अपनी फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं है, अगर है भी financially independent, she is not capable enough to take care of the child and herself with that financial independence, तो वो एक पिटिशन डाल सकती है कोर्ट में।
हम्म
उसके लिए कहीं भी ये ज़रूरी नहीं है कि उसको डिवोर्स डालना ही डालना है। वो एक सिंपल एप्लीकेशन एक सौ पच्चीस की डालेगी कोर्ट में, बोलेगी कि मेरे को मेंटेन करने में मुश्किल हो रही है और मेरा हस्बैंड जो है वो मुझे मेंटेन करे अपने हस्बैंड से।
अच्छा, मतलब सेम घर में रहकर भी डिवोर्स होता है?
सो, सेम घर में ऐसा नहीं है कि आपको डिवोर्स लेते हुए ही आपको मेंटेनेंस लेना है। ऐसा काफ़ी बार होता है, महिला ऐसा होता है कि महिला को डिवोर्स नहीं देना, महिला को डिवोर्स नहीं करना, she doesn't want to get separated, but वो देख रही है कि उसके लिए एक डोमेस्टिक हाउस होल्ड में रहना मुश्किल हो रहा है, उसका पति उसका ध्यान नहीं रख पा रहा है, फाइनेंशियली उसका ध्यान नहीं रख रहा है, उसकी जो नीड्स हैं वो पूरी नहीं हो रही है।
हाँ। हम्म
बच्चों के कभी कभी हमने देखा है कि बच्चों की जो स्कूल की फीस होती है वो भी फादर नहीं पे करता है। तो ऐसे सिचुएशन में वो नहीं डिवोर्स लेना चाहती है अपने हस्बैंड से, because she wants to stay there with the family.
हम्म हम्म।
बच्चे की भी सिक्योरिटी के लिए उसको होता है कि मैं इसी घर में रहूं। तो ऐसे केसेस में वो डिवोर्स ना फाइल करके सिर्फ मेंटेनेंस के लिए एक पिटिशन डालती है कोर्ट में।
अच्छा प्रज्ञा, जब सेलिब्रिटीज़ के डिवोर्स होते हैं तब तो हमारे लिए खबरें बन जाती हैं, इतने करोड़ इसको मिले, इतने करोड़ इसने रखे। पर आम लोगों में, हमारे ही आसपास ऐसे कई लोग हैं, मैंने भी इनफैक्ट ऐसे आदमियों को सुना है जो बताते हैं कि भाई डिवोर्स केस चल रहा है लेकिन कोर्ट में ये साबित करना है कि मैं कुछ नहीं कमाता, इसीलिए वो अलग अलग तरीके निकालते हैं कि मुझे बैंक में सैलरी ना आए या मुझे कैश मिल जाए, वो अलग अलग जुगाड़ लगाते हैं, या कुछ अपने पेरेंट्स या बड़े जो घर के बुजुर्ग होते हैं उनसे अपने आप को बेदखल करवा देते हैं, ये दिखाने के लिए कि ना मेरे पास कोई संपत्ति है ना मैं कुछ कमाता हूँ।
बेशक, बिल्कुल,
ऐसी चीज़ें क्या मुश्किलें बढ़ा नहीं देती, या फिर क्या कोर्ट इन सब चीज़ों की इंक्वायरी नहीं करता?
बेशक, <clears throat> बिल्कुल। अ, पहले ऐसा काफ़ी होता था कि पार्टीज अपनी असेट्स और लाइबिलिटीज़ को कोर्ट के समक्ष नहीं रखना चाहती थी। जितना वो अपनी कम सैलरी दिखाएंगी उतना कम हिस्सा उनको देना पड़ेगा सामने वाली पार्टी को। तो अब आप ये समझिए, जैसे कानून बनते हैं वैसे ही लोग उससे ज़्यादा स्मार्ट हैं, एक स्टेप अहेड, तो वो उस तरीके से तो डाल डाल में पात पात वो वाली चीज़ चलती रहती थी। तो नेहा वर्सेस रजनीश एक लैंडमार्क जजमेंट आया था दिल्ली हाई कोर्ट का, उसने एक प्रॉपर फॉर्मेट सेट बनाया है जहां दोनों पार्टीज को अपने एसेट्स को और अपनी लायबिलिटीज को हंड्रेड परसेंट डिस्क्लोज करना पड़ता है एफिडेविट के थ्रू। उस एफिडेविट के थ्रू उन्हें सत्यापित करना पड़ता है कि वो जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं, और यदि उस पर उन्होंने कुछ भी झूठ बोला या उन्होंने कंसील किया यानी कि छुपाया, तो उनके ऊपर परजरी लग सकती है, यानी कि उन्होंने कोर्ट को गुमराह किया है।
अब यहाँ अलग तरीके से भी एक सिचुएशन इमेजिन करते हैं, पति पत्नी है, पत्नी वर्किंग है, तो भी क्या मेंटेनेंस के लिए वो मांग कर सकती है?
हाँ, तो आजकल एक चीज़ और है जो मैं बोलना चाहूँगी आजकल हस्बैंड्स भी मेंटेनेंस मांग रहे हैं पत्नियों से, तो ऐसा भी होता है कि जहाँ देखा जाता है कि हस्बैंड अपने आप को मेंटेन नहीं कर पा रहा और वो महिला ज़्यादा केपेबल है, ज़्यादा सक्षम है इनकम जनरेट करने में, तो काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि हस्बैंड्स ने भी मेंटेनेंस मांगा है अपनी वाइफ से।
अच्छा, हम्म, और मिलता है फिर?
और जज देखता है दोनों के पैरामीटर्स को, जज ये भी देखता है कि हस्बैंड क्यों नहीं कमा पा रहा, वो क्यों केपेबल नहीं है कमाने के लिए, और इसीलिए उसको अगर उनको लगता है कि हाँ जेन्युइन केस है कि हस्बैंड कमा नहीं सकता और उसमें उसने कोशिश करी उसको कमाने की, कोई जॉब नहीं मिली, कोई बिजनेस वो नहीं कर पाया, ऐसे ऐसे पैरामीटर्स में जज ने दिया भी है मेंटेनेंस, बट ये बहुत कम केसेस होते हैं जहाँ होता है।
हम्म हम्म
अदरवाइज हाँ, अगर एक वाइफ ऑलरेडी कमा रही है और उसके बाद भी वो बच्चे का ध्यान रख रही है and she still wants maintenance, उसको मेंटेनेंस मिल सकता है, क्योंकि वो कोर्ट में ये बोल सकती है कि मैं जितना कमा रही हूँ वो मेरे स्टेटस के हिसाब से मैं मेंटेन नहीं कर पा रही हूँ अपना स्टेटस, मैं बच्चे के लिए इनफ नहीं कर पा रही हूँ, मेरे को बच्चे को अच्छे स्कूल में डालना है और उसके लिए मेरी सैलरी is not enough, तो वो मेंटेनेंस पिटिशन में अपने हस्बैंड से मेंटेनेंस मांग सकती है।
हाँ, हम्म। और एक और सिचुएशन जिसमें बच्चा नहीं है, वाइफ वर्किंग है, अलग हो रहे हैं, तो मेंटेनेंस बनता है क्या?
हाँ, सो मेंटेनेंस तब भी बनता है अगर कोई हस्बैंड एंड वाइफ हैं and wife is living in a domestic household, तो एक हस्बैंड की ड्यूटी है, हमारा लॉ ये कहता है कि every husband has a duty to maintain his wife.
हम्म हम्म कुछ और सवाल ले लेते हैं।
सवाल है, लाइक कपल डिवोर्स फाइल करते हैं कि हमें साथ में नहीं रहना, हम डिवोर्स लेंगे, बट अगर वो कपल पेरेंट है तो उन दोनों को अपने बच्चे की कस्टडी चाहिए होगी। अगर हम यहाँ पे महिलाओं की बात करें कि अगर वो इतना फाइनेंशियली स्ट्रांग नहीं है कि वो कोर्ट में जाके केस लड़ सके और अपने बच्चे की कस्टडी ले सके, तो उस दौरान वो क्या करेगी, कैसे मतलब अपने लिए लॉयर हायर करेगी, किस तरीके से मैम वो प्रोसेस होता है?
सो, जैसे आपने बोला कि अगर दोनों ने म्यूचुअली डिसाइड कर लिया है कि हमें साथ में नहीं रहना है, तो वो म्यूचुअल कंसेंट से अपना डिवोर्स फाइल करेंगे। म्यूचुअल कंसेंट से जब वो डिवोर्स फाइल करते हैं तो उस म्यूचुअल कंसेंट में एक आप एम ओ you file करते हैं। उस एम ओ यू में आप कैटेगोरिकली लिखते हैं कि बच्चे की कस्टडी किसके पास रहेगी, बच्चे किसके पास विजिटेशन के पास जाएगा। अगर एक जाहिर सी बात है, अगर महिला के पास कस्टडी है तो हस्बैंड अपने म्यूचुअल डिवोर्स के टाइम पे ये कंडीशन रखवा सकता है कि मुझे सैटरडे या महीने में एक बार विजिटेशन राइट मिलेगा। अगर महिला केपेबल नहीं है कि वो बच्चे का ध्यान रख सके तो वो भी ये कंडीशन डाल सकती है कि आपको विजिटेशन राइट मैं दे दूंगी, बट आप बच्चे की पोषण के लिए आप उसके लिए कुछ पैसे देंगे मंथली, या परमानेंट एलुमनी भी होती है। तो ऐसे कंडीशन में अगर दोनों ने म्यूचुअली डिसाइड कर लिया है कि हमें डिवोर्स करना ही है, तो वो अपने एम ओ यू में या अपनी डिवोर्स पिटिशन में अपनी कंडीशंस को मीट कर सकते हैं। ये बोल सकते हैं कि हस्बैंड को विजिटेशन राइट मिल जाएगा, हस्बैंड बच्चे को मेंटेन करेगा, मंथली उसके लिए कुछ अमाउंट देगा या परमानेंट एक एलिमनी देगा, तो ऐसे उनका मैनेज हो सकता है।
ये बहुत सच बात है। आज भी हम कितने भी इंडिपेंडेंट हो जाएं, कितने भी आगे बढ़ जाएं, कितने भी सक्सेसफुल हो जाएं, लेकिन डिवोर्स एक ऐसी चीज़ है जहां समाज हमें शक वाली नज़रों से देखता है, कहता है कि भाई ऐसा क्या हो गया, शादी नहीं निभ पाई। अब ऐसे में अगर एक परिवार में एक लड़की है, एडजस्ट नहीं कर पाई, अलग अलग तरीके से वो टॉर्चर झेल रही है, उसने डिवोर्स का फैसला किया, वही इन लॉज, वही बाकी लोग जो पहले सपोर्ट कर रहे थे अपने बेटे की कमी निकालते हुए, वो जैसे ही वो लड़की घर से निकलती है वो बिल्कुल अपने बेटे के सपोर्ट में चले जाते हैं। अब वो लड़की जो उस घर में सालों तक रहकर कोई सबूत नहीं जुटा पाई, चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस है, चाहे वो चीटिंग है, चाहे वो जिम्मेदारियों को ना उठाना है या बाकी चीज़ें हैं जिनसे वो तंग आकर वहाँ से निकली, और पीछे से देखती है कि वो जितने भी घर वाले थे वो सब बेटे के सपोर्ट में चले जाते हैं, उनके लिए बहू बुरी हो जाती है। कोई सबूत ना हो तो क्या करें?
ऐसे बहुत सारे केसेस में होता है। मान लीजिए आपने ज़रूरी नहीं, मतलब कोई शादी इसलिए नहीं करता है कि शादी तोड़ी जाए, तो आप डे वन से एविडेंस करने के लिए, जुटाने के लिए शादी नहीं करते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके समक्ष हुई हैं, आपके साथ यातनाएं हुई हैं, लेकिन आपने रिकॉर्ड नहीं किया।
हम्म
जैसे ये बोला जाता है कि कभी भी अगर आपके साथ मारपीट हुई है तो आपको तुरंत या तो आप पी सी आर को कॉल करिए या आप अपने शरीर की जो चोटें हैं उसके लिए आप जाके एम एल सी कराइए किसी सरकारी हॉस्पिटल में।
ये भी बहुत बड़ा काम है, उसके लिए भी बड़ी हिम्मत की काम जरूरत है जो नहीं करती हैं लेडीज।
बेशक बहुत बहुत बिल्कुल। तो यदि मान लीजिए आपके पास कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंटेड प्रूफ नहीं है, एविडेंस नहीं है, ना फोन की चैट है, कुछ भी नहीं है, हमारे पास ऐसे केसेस भी आते हैं।
हम्म
उस पे डोमेस्टिक वायलेंस अधिनियम एक दो हज़ार पाँच में आया था, बड़ा अच्छा लेजिस्लेशन है जिसने ये औरत को राइट दिया है कि वायलेंस पहले सिर्फ फिजिकल वायलेंस समझा जाता था, यानी कि शारीरिक उत्पीड़न, अब उसको बहुत ब्रॉड डेफिनेशन कर दी गई है जिसमें मानसिक उत्पीड़न, फाइनेंशियल उत्पीड़न, सेक्सुअल उत्पीड़न, ये सब आती हैं।
हम्म बड़ा ही खास टॉपिक आज का था, महिलाओं से जुड़ा हुआ, उनकी परेशानियों से जुड़ा हुआ, जिस पर आपने बहुत ही डिटेल में जानकारी दी है। मुझे लगता है मेरे या ऑडियंस या दर्शकों के जहन में जितने सवाल थे उन सभी के जवाब उन्हें मिल गए होंगे। मीनाक्षी, प्रज्ञा, आप दोनों स्टूडियो में अपना खास टाइम दिया हमें, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you.
Thank you.
Co powered by.